नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम rti एक्ट 2005 के तहत किसी भी विभाग के लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ second appeal, द्वितीय अपील कैसे करेंगे, जिससे राज्य सूचना आयोग द्वारा कार्रवाई कर शीघ्र सूचना प्रदान करवाई जा सके। चलिए इस चैनल को जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य करेंगे। इसे इतना शेयर करेंगे कि हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके। चलिए मैं आप लोगों को गृह विभाग से संबंधित मैंने यहाँ द्वितीय अपील दायर किया है गृह विभाग के लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ। तो आप लोग जिस भी विभाग में rti, rti लगाए हों और उसमें प्रथम अपील किए हों, उसके बावजूद भी अगर आपको वांछित सूचना प्रदान नहीं की जाती है तो आप किस आधार पे द्वितीय अपील दायर कर सकते हैं। तो हम लोग rti एक्ट की धारा 19(3 के तहत द्वितीय अपील दायर करेंगे। प्रपत्र यह है द्वितीय अपील दायर करने का। आपके पास फॉर्मेट हो तो आप फॉर्मेट में भरकर इसी तरह द्वितीय अपील दायर करेंगे, ना तो सादे कागज़ पर टाइप कराकर इस तरह हस्तलिखित साफ-साफ भी द्वितीय अपील दायर कर सकेंगे। लिखें, लिखेंगे सेवा में अपने अपने राज्य का सूचना आयोग के बारे में लिखेंगे, बिहार राज्य सूचना आयोग या झारखंड राज्य सूचना आयोग, तेलंगाना राज्य सूचना आयोग, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस सूचना आयोग उसका आप पता देंगे। विषय सूचना अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 19(3 के तहत अपील या यहाँ द्वितीय अपील लिख देंगे। आवेदक अपना नाम पूरा पता लिखेंगे, पिन कोड अवश्य देंगे। लोक सूचना पदाधिकारी का नाम एवं पता, लोक सूचना पदाधिकारी का नाम में लोक सूचना पदाधिकारी ही देंगे। विभाग में गृह विभाग, जिस भी सरकार, जिस राज्य सरकार से आप मांग किए हैं उस सरकार का यहाँ बता देंगे। अब उसके बाद जो भी सूचना आपने मांगी थी प्रपत्र क में सूचना हेतु, उसी को यहाँ वर्णन करेंगे जो आप सूचना चाहते हैं। प्राप्त सूचना, अगर कोई सूचना आपको दी गई हो या गलत धारा का प्रयोग कर देने से मना किया गया हो या नहीं दी गई हो, जो भी आप यहाँ सूचना प्राप्त हो तो वह यहाँ वर्णन करेंगे। जैसे सौ समय वांछित सूचनाएँ नहीं दी गई, धारा आठ जे का गलत प्रयोग किया गया।
प्रथम अपील के तथ्य मैंने सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत दिनांक 19/9/2022 को हस्ताक्षरित ऑनलाइन उपरोक्त सूचना मांगने के लिए आवेदन किया था, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी ने सूचना देने से मना कर दिया या आधी अधूरी सूचना उपलब्ध कराई या गलत सूचना उपलब्ध कराई। मैंने इस संबंध में प्रथम अपील दिनांक इतना को दायर किया। जब भी आप प्रथम अपील दायर किए होंगे उसका यहाँ दिनांक लिखेंगे और जब आपने प्रपत्र को सबसे पहले सूचना हेतु जो आवेदन दिया होगा उसका दिनांक यहाँ लिखेंगे। प्रथम अपील अधिकारी का आदेश, जो भी अधिकारी प्रथम अपील में आदेश किए होंगे उसका वर्णन करे, कर सकते हैं। अगर कोई आदेश पारित ना हो तो वो भी वर्णन करेंगे। पत्रांक दिनांक दे सकते हैं अगर कोई आदेश हो तो। सौ समय कोई आदेश पारित नहीं किया गया, ना ही कोई कार्रवाई की गई। यह इस मामले में हुआ था, इसलिए मैंने इस प्रकार लिखा। प्रथम अपील को दिए गए आवेदन पर भी कुछ नहीं किया। मैं प्रथम अपील अधिकारी के निर्णय से भी संतुष्ट नहीं हूँ। प्रार्थना लोक सूचना अधिकारी को मेरे आवेदन में मांगी गई सूचना तुरंत प्रदान करने का आदेश दें। साथ ही आयोग से यह भी निवेदन है कि लोक सूचना पदाधिकारी के विरुद्ध अनुशासनिक कार्रवाई के लिए सिफारिश भी करें। आयोग से निवेदन, मैं इस मामले की सुनवाई में स्वयं या अपने प्रतिनिधि के माध्यम से उपस्थित रहना चाहता हूँ, अतः मुझे सभी सुनवाई की अग्रिम सूचना अवश्य प्रदान करें। साथ ही मैं यह भी निवेदन करना चाहता हूँ कि इस मामले का फैसला सुनवाई के बाद ही करें। सत्यापन, मैं सत्यापित करता हूँ कि इस अपील में दायर की गई सूचनाएँ मेरी जानकारी में सही है। अपना हस्ताक्षर, पूरा पता, मोबाइल नंबर अवश्य दे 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 दें। स्थान, जिस स्थान से आप लगा रहे हैं, जिस भी ज़िले से बिलोंग कर सकते हैं, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से, वहाँ दे देंगे। अपना दिनांक लिखेंगे। जो भी प्रपत्र क में आपने आवेदन किया होगा, रजिस्टर डाक, शुल्क रसीद, सारा चीज़ स्वअभिप्रमाणित कर आप second appeal सूचना आयोग में दायर कर सकते हैं। जय हिंद।